तो अब राजधानी पटना को लेकर बड़ी खबर आ रही है कि यहां पर धारा 144 लागू किया जा चुका है। सरकार फुल एक्शन में है। कल शाम से ही Tejashwi Yadav लगातार मीडिया के समक्ष आकर कह रहे हैं कि हमको थोड़ा सा वक्त दीजिए, और उसके बाद पटना के जिलाधिकारी जो हैं उनकी तरफ से आदेश जारी किया गया और कहा गया कि अगले तीन दिन तक राजधानी पटना में कोई जुलूस निकालना, कोई धरना प्रदर्शन करना, सब कुछ बैन हो गया और तीन दिनों के लिए धारा 144 लागू कर दी गई है। केवल गर्दनी बाग धरना स्थल जो है उसको छोड़ा गया है कि अगर आपको अपनी बात रखनी है तो आप आराम से जाकर गर्दनी बाग धरना स्थल पर बैठ जाइए, वहां पर आपको नहीं रोका जाएगा। लेकिन उसके अलावा आप अगर कहीं भी शहर में धरना प्रदर्शन करते हैं, अपनी बात को मनवाने के लिए जुलूस निकालते हैं, तब पुलिस आपके ऊपर कार्रवाई करेगी और प्रशासन ने धारा 144 लागू करने का ऐलान कर दिया। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction. राजधानी पटना में कल से माहौल लगातार खराब हो रहा है। कल शिक्षक अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज हुई। लाठीचार्ज होने के तुरंत बाद Tejashwi Yadav एक्शन में आ गए। Tejashwi Yadav ने पटना के जो डीएम हैं उनसे खुद फोन किया, बातचीत की और उसके बाद कहा गया कि एक कमेटी का गठन हो गया है, अगर जो एडीएम है वो दोषी है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, उनको सजा मिलेगी। दूसरी बात यह भी कही गई कि एडीएम ने लाठी क्यों उठाया, इस पर भी जांच होगी और उस पर भी कार्रवाई होगी। तथा उसके बाद अब आनन फानन में ऐलान हो गया कि पटना में प्रशासन ने धारा 144 लागू कर दिया है। अब आप समझिए कि धारा 144 लागू हो गया तो उसका प्रभाव क्या होगा। सबसे पहली बात कि राजधानी पटना का जो सदर इलाका है, यानी कि कह लीजिए कि शहरी इलाका, वहां पर आप किसी भी प्रकार से धरना प्रदर्शन नहीं कर सकते। किसी चीज को लेकर आप सरकार पर दबाव बनाने के लिए भीड़ लगाकर कहीं इकट्ठा नहीं हो सकते। आप किसी प्रकार का कोई धार्मिक जुलूस नहीं निकाल सकते। आप कोई विरोध प्रदर्शन करने के नाम पर कहीं भी एक भीड़ इकट्ठा नहीं कर सकते। सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से कहा गया है कि गर्दनी बाग धरना जो स्थल है उस इलाके को छोड़ा गया है, यानी कि एक, एक इलाका है जो केवल और केवल प्रदर्शन करने वालों के लिए रखा गया है। तो सरकार का, प्रशासन का कहना है कि आप वहां पर जाइए, अगर आपको प्रदर्शन करना है तब वहां पर आराम से बैठकर प्रदर्शन कीजिए, आपको सरकार या पुलिस या प्रशासन नहीं रोकेगी। लेकिन उसके अलावा पूरे राजधानी पटना में अगर आप कहीं भी सदर क्षेत्र में धरना प्रदर्शन करते हैं तब अब वो गैर कानूनी होगा। Tejashwi Yadav ने कहा कि आप अपनी बात को रखिए, हमको थोड़ा सा वक्त दीजिए, हम इस पर जरूर काम करेंगे। और उसके बाद से पटना के जिलाधिकारी ने आकर यह आदेश दिया कि अब राजधानी पटना में धारा एक को लागू कर दी गई है। मतलब कि आज 23 तारीख है तो तीन दिन के लिए धारा 144 लगी है, यानी कि 23, 24 और 25, यानी कि मंगलवार, बुधवार और बृहस्पतिवार, इन तीन दिनों तक राजधानी पटना में कोई धरना प्रदर्शन नहीं हो सकता। गर्दनी बाग धरना स्थल को छोड़कर कोई धार्मिक जुलूस नहीं निकल सकता और तीन दिनों तक राजधानी पटना में पुलिस सख्त पहरेदारी करेगी कि कहीं किसी प्रकार की कोई चूक ना हो जाए। बाकी अगर राजधानी पटना की बात करें तो कल शिक्षक अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज हुई। लाठीचार्ज होने के बाद Tejashwi Yadav खुद एक्शन में आ गए। उन्होंने कहा कि एडीएम के खिलाफ कार्रवाई होगी, जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, उसको सजा दी जाएगी। लेकिन माहौल लगातार बिगड़ता गया। सोशल मीडिया पर उस दौरान का वीडियो, तस्वीर बड़ी तेजी से वायरल होता रहा और शायद अब सरकार और प्रशासन ने समय को समझते हुए, सारी परिस्थिति को समझते हुए, भांपते हुए यह निर्णय लिया कि राजधानी पटना में धारा 144 लागू करना जरूरी है। और उसके बाद पटना के जिलाधिकारी ने आदेश कर दिया कि पूरे राजधानी पटना के सदर क्षेत्र में धारा 144 लागू हो गई है। तो अब आगे देखना होगा कि सरकार की तरफ से और क्या कुछ कहा जाता है। जो अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या उनकी तरफ से अब फिर सदर क्षेत्र के किसी इलाके में धरना प्रदर्शन करने की या राजभवन मार्च करने की कोशिश की जाती है, और अगर कोशिश होती है तो प्रशासन या सरकार उनके किस तरीके से निपटती है। बाकी आगे हमारी नजर लगातार बनी हुई है, जो कुछ नई जानकारी आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल की जानकारी थी कि राजधानी पटना में तीन दिनों के लिए धारा 144 लग चुकी है। आपका क्या सोचना है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिए, हम आप तक तमाम जानकारी पहुंचाते रहेंगे। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।